आज मैं आपको दिखाना हूं एक ही शायन में 4 ब्रांचे को ग्राफिटिंग कैसे करें मेरे 15 सालन्हका अनुभव है। मैं 15 साल से आम ग्राफिटिंग करता हूं। मेरा खुद का नशरी है की। मेरे पहुद साले है। प्रप्रकार से आप इसको ग्राफ्ण करें इनका पत्ती कैसे निकला जाए उसका पूरा डिलिउस में बताऊंगा, यह तुछे जनकारी इसको पत्ति कैसे निकाला जाएगा यहां से कट करके तब निकला जाएगा इस दिखे चार कंचा है इनको ग्राफिंग करेंगे आपको ग्राफिंग करके भी तिखाएंगे कि एक पड़ के निकलना चाहिए कि आप इस देखिए हमने तिन निकाल दिया है अब यह बाकी है आप इस देखिए इनको ग्राफिंग करेंगे देखिए सिंगल पीस है बस इन सारे ब्रांच को कैसे आप अब यह से ग्राफिंग किया जाएगा इसका पूरा डीटियल एक तुझे जर्णकाई बताउगा इसके ग्राफिंग कर रहे हैं बले से धारेदार बले से न्यू बले से यह दोना साइज समान कातना चाहिए और इसको इतना बारेकिस कातें जो एक समान दोनों तरफ हो है अभी मैं इसको भी ग्राफ्टिंग ब्लेज से काद के दिखा रहा हूँ देखिए आप इसको इतना अधी काते बस एक इंच एक किंच का देंगे और उसमें आप अच्छी तरह से लगा दें दोनों साइन समान वना चाहिए एक नीची वाल एक उपर समान होता है तो अच्छे से पकर लेते हैं यह दिखिए आप हलका से पोल्ठीन खीचे और उसको धीरे धीरे लपित दें बहुत ताइट भी नहीं अच्छा है बेश्ट है आपको दिखाने के परपज है आप इसी वीडियो में पूरा एक तुझे जनकारी प्राप्त कर सकते हैं यह दिखिए फोल ब्रांच है ऐसा आपने कभी न देखा होगा ना सुना होगा ऐसे चाप ब्रांच कैसे ग्राफ्टिंग होगा और सकसे फू को इसमें लगा के दिखा रहा हूं आप एक ग्राफ्टिंग से नो समझ आए तो इसलिए मैं दूसरा ग्राफ्टिंग करके आपको दिखा रहा हूं देखिए दोनों साइट एक समान है अभी मैं आपको देखिए अभी मैं इसको आपको बांध के दिखाऊंगा कैसे बांध हैं ताकि पौधा न सड़े न कले और अच्छा सगूर्थ हो जाए यह थी फोर ब्रांच का ग्राफ्टिंग करें हैं इसमें भी देखिए वान टू ठ्री फोर ब्रांच है इनको सबसे विष्ट ग्रू होगा और इनको कैसे बनाए अच्छा जाए ताकि वह एक भी बद मरें नहीं जो फोर ब्रांच है यानि चार ब्रांच है वह आसानी से सब ग्रू हो जाए अभी मैं आपको दिखाऊंगा इसमें पॉल्थीन जो है चार ब्रांच को आपस में इस पॉलिथीन थैले कैप में आप उसको डाल के आप उसको अच्छी तरह से पाय कर दें जो की हावा उसमें नमी बनाए रखे और तंपरिचर से उसमें वास्पिंग होगा तो और नमी बनी रहेगी तो आपका ग्रूत अच्छा होगा आप मेरे वीडियो से संचुष्ट है तो लाइक करें सब्सक्राइब करें मैं आपका दोस्तर भी एक फीट का पौधा है इसलिए एक कैप से काम ने चला तरह दूसरा इसमें कैप देखिए डाला जा रहा है ताकि उसका सूर से दायत का नेक्शन में नव आये और नमी इसमें परकरार बनी रहे है यह दिखिए हमने इसको अच्छी तरह से लगा दी है तो एक फीट का हाई था है देखिए फोल प्रांच है ना एक दो तीन चार कितना अच्छा ग्रोव हो गया है कितना फूल जैसे जैसे लगता है खिला हुआ फूल हो यह दिखिए जो हमने ग्राफिंग किया था वह पकल लिया है यह दिखिए पोल्थी नभीपायक है जब यह जो पनका है तीन स्टेफ हो जाए तो उसको पूल्थी करना चाहिए एक दो तीन चाहिए इसमें भी फोल प्रांच है दिखिए किन्ना सुन्दार और अच्छा है आप मेरे चैनल पर नहीं है तो लाइक करें सब्सक्राइब करें इस वीडियो को अधिक से अधिक आप शेयर करें मैं आपका दूर भी यह भाई मैं बहुत प्रेश्रम से वीडियो बनाता हूं आपको दिखाता हूं आपको आम में चाहर व्रांच फाइफ व्रांच हो तो इस प्रकार से आप गुराफने करेंगे इस परसें रिजल्ट आपको सामने आएगा आप इस वीडियो से संतुष्ट अवस्य होंगे आ आप से निवेदर हैं मेरे वीडियो को अधिक से अधिक से करें लाइक करें सब्सक्राइब करें प्लीज